दोस्तों आज के इस क्लास में आप सब लोग का स्वागत है। आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं इंग्लिश 100 मार्क्स के पोएट्री सेक्शन का एक और अगला चैप्टर, जिस चैप्टर का नाम है fire hymn. इस चैप्टर के सारांश को, समरी को हम लोग बहुत ही अच्छे से जानेंगे। यहाँ पे आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों में बताते हुए चलेंगे ताकि आपको समझने में स्पेशली कोई दिक्कत नहीं हो। हर एक चीज आपको इस, अ, क्लास देखने के बाद इस समझ में आ जाएगी। इस चैप्टर से ऑलमोस्ट आप क्वेश्चंस को भी बना सकते हैं इस छोटे से समरी वाला क्लास को देख के। तो मैक्स श्योर आप इस क्लास को प्रॉपरली शुरू से अंत तक देखेंगे, अच्छे से अपने कॉपी में नोट करेंगे और बराबर इसका रिवीजन करते रहेंगे। चलिए आज के इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपको ऐसे वीडियोस पसंद आती है तो ऑब्वियसली आप इस वीडियो को लाइक करिए और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि ऐसी वीडियोस और भी आपको मिले। ठीक है, चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं fire hymn चैप्टर को। सबसे पहले सवाल आती है कि ये fire hymn आखिर जो है, ये चैप्टर जो है बेसिकली कौन लिखे हैं, ये चैप्टर लिखे कौन है। सबसे पहला सवाल तो हमारे मन में ये आना चाहिए, है ना। तो fire hymn ये जो चैप्टर है, ठीक है, fire hymn ये जो चैप्टर है इसको लिखे हैं कौन, इसको लिखे हैं keki n daruwalla। ठीक है, fire hymn कौन लिखे हैं, keki n daruwalla। ठीक है, यही है keki n daruwalla, इन्होंने ही fire hymn चैप्टर को लिखे हैं। तो याद रख सकते हैं इनको, दारूवाला से आप इनको याद रख सकते हैं। ठीक है, बहुत सा यूनिक सा नाम है और यही लिखे हैं fire hymn चैप्टर को। ठीक है, इनका जन्म जो होता है 1937 में होता है, कहाँ पे, लाहौर पाकिस्तान में होता है। ठीक है, 1937 लाहौर पाकिस्तान में इनका जन्म होता है। और keki n Daruwalla is an Indian poet and short story writer. ठीक है, keki n daruwalla जो है वो एक इंडियन पोइट हैं। ठीक है, अ, वो क्या है, इंडियन पोइट हैं और शॉर्ट स्टोरी राइटर भी है। ठीक है, keki n daruwalla। ठीक है, तो इनके बारे में आप थोड़ी सी इंफॉर्मेशन आपको मिल गया कि keki n daruwalla जी, अ, का जन्म कब होता है, कहाँ होता है, ये आपको समझ में आ गया। और, अ, ये fire hymn चैप्टर को लिखे हैं, बस इतना आपको समझ में आ गया। ये हो गया शॉर्ट में राइटर के बारे में। अब हम लोग को जानना है इस चैप्टर के सारांश, इस चैप्टर के समरी को। तो आइए अच्छे से समझते हैं, प्यार से आपको समझाएंगे, बस उसी तरीके से आप इसको समझने की कोशिश करिएगा। सच बता दें ये भी चैप्टर आपको पसंद आएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। और देखिए हमारे पास जो है सिंपल सी बात है, कैसे आपको एग्जाम में अगर आपको बोला जाएगा कैसे सवाल आएगा, write down the summary of fire hymn chapter. ठीक है, write down the summary of fire hymn, ऐसे आपके एग्जाम में सवाल रहेंगे। आपको आंसर लिखना है कुछ इस प्रकार से। इंग्लिश में यहाँ पे जितने भी दिए गए हैं इस प्रकार से अगर आप आंसर लिखोगे ना, सही बताते हैं, आपके एग्जाम में 5 में 5 मार्क्स पूरा का पूरा मिलेगा। ठीक है, तो मैक्स और आप अच्छे से देखिए, यहाँ पे समझने की कोशिश करिएगा, इंग्लिश टफ नहीं है, बस आप इसको मन में बना लिए ऑर्डर। ठीक है, देखो, the poem fire hymn has been composed by keki n daruwalla। यानी यहाँ पे बोला जा रहा है द पोएम यानी कविता जो है fire hymn, ये जो है कंपोज किया गया है keki n daruwalla के द्वारा। मतलब keki n daruwalla ने आ, ये fire hymn चैप्टर की रचना किए हैं, ठीक है। He is a well known poet, ठीक है, and short story writer. He is a well known poet मतलब वह जाने माने क्या है, कवि हैं और साथ ही साथ छोटी कहानी लिखने वाले राइटर, ठीक है, लघु कथाकार हैं। वह एक प्रसिद्ध कवि और लघु कथाकार हैं। कौन? keki n daruwalla। In this poem यानी इस कविता में, इन दिस पोएम इस कविता में, द पोइट डिस्क्राइब ए घाट, कवि एक घाट के बारे में वर्णन करते हैं, डिस्क्राइब करते हैं, where dead body is went, जहां पे मृत शरीर को ले जाया जाता है, where, where dead body, where dead body is went, जहां पे मृत शरीर जाता है, ठीक है। वन डे, एक दिन, the poet is wandering with his father nearby a ghat. एक बार एक दिन जो है कवि अपने पिताजी के साथ टहल रहे थे, घूम रहे थे घाट के पास में, ठीक है। एक दिन क्या होता है, कवि अपने पिताजी के साथ घाट के पास टहल रहे थे यानी घूम रहे थे। यहां तक आपको समझ में आया? आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आप सिंपल सी बातें जाने, ये जो पोएम है fire hymn, ये keki n daruwalla जी के द्वारा लिखा गया है। वह एक जाने माने कवि हैं और साथ ही साथ लघु कथाकार भी हैं। इस कविता में कवि जो है डिस्क्राइब किए हैं एक घाट के बारे में जहां पर डेड बॉडी को ले जाया जाता है, मृत शरीर को ले जाया जाता है। एक दिन कवि जो है घूम रहे थे अपने पिताजी के साथ नियर बाय ए घाट, अपने घाट के पास घूम रहे थे, ठीक है। तब क्या होता है, <coughs> तब क्या होता है, he sees the red hot embers still, uh, glowing many hours after a dead body has been cremated, ठीक है। वह देखते हैं कि रेड हॉट एम्बर्स जो होते हैं लाल गर्म अंगारे जो है, ठीक है, रेड लाल, हॉट गर्म, एम्बर्स यानी अंगारे, ठीक है, रेड हॉट एम्बर्स यानी लाल uh, जो है गर्म अंगारे जो है वो क्या हो रहे हैं, वो जो है ग्लोइंग कर रहे हैं, मतलब वो अभी भी उसमें आ, मतलब बेसिकली आग है, जबकि मृत शरीर को क्रिमिनेटेड किया हुआ, मतलब सिंपल सी बात है अंतिम संस्कार किया हुआ, क्रिमिनेटेड एक तरीके से दाह संस्कार करना उसको कहते हैं, ठीक है, आ, मतलब जलना, ठीक है। आ, तो लाश को जो है बेसिकली डेड बॉडी को क्रिमिनेटेड किया गया, अंतिम संस्कार करने के कई घंटों बाद तक वो जो है उसमें लाल रंग के अंगारे जो है वो आ रहे थे। वह देखते हैं कि एक शव का अंतिम संस्कार करने के कई घंटे बाद भी लाल गर्म अंगारे जो है चमकते रहते हैं, ठीक है। ग्लोइंग का मतलब चमकना। वो जो टहल रहे थे अपने पिताजी के साथ, तब वो देखते हैं कि लाल गर्म अंगारे जो है वो अभी भी <coughs> एक तरीके से चमक रहा है, जबकि <coughs> अंतिम संस्कार बहुत पहले ही हो चुका है, ठीक है, कुछ घंटा पहले ही हो चुका है। ही शॉक्ड, वह क्या होते हैं, वह शॉक्ड ही रह जाते हैं, मतलब वह हैरान रह जाते हैं, वह हैरान रह जाते हैं। आगे यहाँ पे है Parsi instead of cremating their dead bodies carry it to the tower of silence, ठीक है, <coughs> टू पुट देयर इन। देखिए बेसिकली कवि जो थे वो पारसी थे, ठीक है, और पारसी क्या करते हैं, Parsi instead of cremating their dead bodies carry it to the tower of silence to put there in, ठीक है। पारसी लोग जो होते हैं वो शरीर को दाह संस्कार करने के बजाय ये लोग क्या करते हैं, मृत शरीर को टावर ऑफ साइलेंस के पास ले जाते हैं, यानी मौन का जो टावर है, ठीक है, मीनार जो है उसके पास ले जाते हैं। पारसी अपने शवों का अंतिम संस्कार करने के बजाय उसे वहां ले जाने के लिए मौन का मीनार में ले आ, जाते हैं, ठीक है, वह टावर ऑफ साइलेंस पे जाके अपना जो मृत शरीर है उसको छोड़ देते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पे बताया गया है। He is horrified to see such cruel act, और ये कवि जो है ना, मतलब वो देखते हैं अंतिम संस्कार किया जा रहा है और जो है अंतिम संस्कार के कई घंटों बाद तक उसमें लाल गर्म अंगारे जो है अभी भी चमक रहे हैं, तो यह देख के सबसे पहले तो वो शॉक्ड रह जाते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पे ये भी लिखा गया है, बताया गया है कि पारसी लोग जो होते हैं वो अंतिम संस्कार नहीं करते हैं, ठीक है, वो क्या करते हैं, टावर ऑफ साइलेंस पे जाके रख देते हैं लाश को, ठीक है। और साथ ही साथ वह जो है ना हॉरिफाइड रह गए इस क्रूएल एक्ट को देखकर, यानी अमानवीय कृत्य को देखकर, वह इस तरह के क्रूर कार्य को देखकर भयभीत हो जाते हैं। हॉरिफाइड, हॉरिफाइड का मतलब भयभीत हो जाना, ठीक है। क्रूएल एक्ट मतलब सिंपल सी बात है, क्रूर कार्य, ठीक है। इस क्रूर कार्य यानी क्रूएल एक्ट को देखकर वह जो है हॉरिफाइड हो जाते हैं, भयभीत हो जाते हैं वो दोनों, ठीक है। आगे चलिए, आगे देखते हैं, आगे देखते हैं। आगे यहाँ पे है the poet once twenty year back, twenty years back had consigned his first child to the flame because of Tower of Silence was a thousand mile away from his residence. क्या बोला गया भैया यहाँ पे, देखिए बताते हैं। बोला गया the the poet once twenty year back, ठीक है, has consigned his first child to the flame, ठीक है, कवि जो है बीस साल पहले, ठीक है, बीस साल पहले कवि जो है अपने पहले बच्चे को, फर्स्ट चाइल्ड को, पहले बच्चे को कंसाइंड, ठीक है, मतलब हवाले करना, टू द फ्लेम, ठीक है, आग के हवाले कर देते हैं। कवि जो है बीस साल पहले अपने पहले संतान को, पहले बच्चे को आग के हवाले कर देते हैं, ठीक है, बिकॉज ऑफ कि टावर ऑफ साइलेंस, ठीक है, मौन का जो मीनार था, टावर ऑफ साइलेंस था, जहां पे पारसी लोग लाश को ले जाके वहां पे रख देते हैं, ठीक है, was a thousand mile away from his resident. ये जो इनका जो टावर ऑफ साइलेंस जो जहां पे ये रहते थे उससे जो है एक हजार मील दूर था, ठीक है, एक हजार मील दूर था, ठीक है, टावर ऑफ साइलेंस जो है एक हज़ार मील दूर था, इसलिए वो जो आग के हवाले कर देते हैं अपने फर्स्ट चाइल्ड को, ठीक है। और the poet says that to burn a dead body is an inhuman act. कवि कहते हैं कि आदमी के शरीर को जलाना जो है एक अमानवीय कृत्य है, ठीक है। आदमी के शरीर को जलाना जो है, कवि कहते हैं कि सबको जलाना अमानवीय कृत्य है, ठीक है। तो यहाँ पे ये बताया गया है। आगे चलिए, आगे देखते हैं आगे क्या यहाँ पे दिया है। आगे यहाँ पे दिया हुआ है he regrets that he had consigned his child to the fire. वो पछताते हैं, ठीक है, रिग्रेट मतलब पछतावा, उसे पछतावा है कि उन्होंने अपने फर्स्ट चाइल्ड को, पहली संतान को, पहले बच्चा को आग के हवाले कर दिया। He says that he has committed a sin by doing this inhuman cruel act. वह कहते हैं, ठीक है, उनका कहना है कि उन्होंने यह मानवीय कृत्य, मानवीय क्रूर कृत्य जो है, ठीक है, ये इनह्यूमन क्रूअल एक्ट जो है वो करते हैं, अमानवीय क्रूर कृत्य जो करते हैं करके वो उन्होंने पाप किया है, ठीक है, कि अपने अपने पहले संतान को आग के हवाले कर दिया और ये मानते हैं कि वो जो क्या है इनह्यूमन जो है एक्ट है, क्रूअल एक्ट है, ठीक है, अमानवीय क्रूर जो है कृत्य है, ठीक है, वो मानते हैं कि आग के हवाले करना ऐसा है। ही आस्क फॉरगिवनेस, और वो जो है क्या करते हैं, वह क्षमा मांगते हैं। कौन? keki n daruwalla, वो जो है क्षमा मांगते हैं इसके लिए, ठीक। तो यहाँ पे पूरा आपका समरी हुआ। अब आइए हम आपको शुरू से अपने लैंग्वेज में हम आपको बताते हैं और अपने तरीके से अपने भाषा में आपको समझाने की पूरी कोशिश करेंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले आप लोग अगर Education BABA ऐप अगर इंस्टॉल नहीं किए हैं तो जाके कर लीजिएगा। अभी बहुत तगड़ा सा बैच है जिसमें आप बोर्ड परीक्षा में कम ही समय में अच्छे से तैयारी कर सकते हो, तो आप Education BABA ऐप जरूर से इंस्टॉल कर लीजिएगा और अपना जो भी सब्जेक्ट आपका कमजोर होगा उस सब्जेक्ट के लिए आप आराम से क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम आपको स्टार्टिंग से अच्छे से समझाते हैं इस चैप्टर का मतलब। सबसे पहले देखो अपने पास चैप्टर का नाम क्या है, चैप्टर है fire hymn, जिसको लिखे हैं कौन, जिसको लिखे हैं keki n daruwalla जी, ठीक है। fire hymn चैप्टर को कौन लिखे हैं, fire hymn चैप्टर को लिखे हैं keki n daruwalla जी, ठीक है, नाम याद रहेगा। इनका जन्म कब होता है, उन्नीस सौ सैंतीस में होता है। कहाँ पे, लाहौर पाकिस्तान में इनका जन्म होता है। किनका, keki n daruwalla जी का, ठीक है, इनका जन्म हुआ। और keki n daruwalla जो है एक इंडियन पोइट हैं, ठीक है, और साथ ही साथ शॉर्ट स्टोरी राइटर भी हैं। अब देखिए fire hymn चैप्टर जो है ये कंपोज किया गया keki n daruwalla जी के द्वारा, ठीक है, fire hymn चैप्टर कंपोज किया गया है। He is well known poet and short story writer. वह जो है एक बहुत ही जाने माने प्रसिद्ध कवि हैं और साथ ही साथ छोटी कहानी यानी छोटी लघु कथाकार भी हैं वो। इन दिस पोएम, इस कविता में the poet describe a ghat where dead body is went. इस <coughs> इस जो है ना कवि डिस्क्राइब करते हैं एक ऐसे जगह के बारे में, घाट के बारे में जहाँ पे लाश को ले जाया जाता है। एक दिन कवि और कवि के पिताजी टहल रहे थे घाट के पास, एक नियर बाय घाट था, उस घाट के पास वो टहल रहे थे। तो अचानक एक देखते हैं कि जो अंतिम संस्कार कुछ घंटों पहले कर दिया गया था, अभी भी उससे जो है बेसिकली ज्वाला जो है क्या हो रहा है, प्रकाशित हो रहा है, उसमें ज्वाला धधक रही है, ठीक है। तो वो अभी भी देखते हैं कि वो अभी भी जल रहा है। तो इसको, इससे वो क्या होते हैं, इससे वो बहुत डर जाते हैं, हॉरिफाइड हो जाते हैं, इससे बहुत वो डर जाते हैं कि ये जो क्रूअल एक्ट हो रहा है ये बहुत ही अमानवीय कृत्य जो है, बहुत ही क्रूर कृत्य है ये। और एक ये भी बात बताते हैं कि अपने वो पहले बच्चे को, 20 साल पहले अपने पहले बच्चे को वो आग के हवाले कर देते हैं, ठीक है, आग के हवाले कर देते हैं, क्योंकि टावर ऑफ साइलेंस जो था 1000 मील दूर था, ठीक है। आगे यहाँ पे बोला गया है <coughs> तो वो जो है जब जैसे अपने पहले संतान को आग के हवाले किए तो वो उसको इनह्यूमन एक्ट मानते थे कि अमानवीय कृत्य है। और बेसिकली वो बहुत ज़्यादा पछताते हैं कि क्यों वो अपने बच्चे को आग के हवाले कर दिए, ठीक है। और आ, वो कहते हैं कि हम ये करके बहुत बड़ा गलती किए हैं, <coughs> ये जो है अमानवीय क्रूर कृत्य है, इसलिए वो माफ़ी चाहते हैं, ठीक है, इसलिए वो माफ़ी चाहते हैं कि हमसे ये गलती हो गई है, ठीक है। तो fire hymn चैप्टर आपको समझ में आ गया। Fire hymn चैप्टर में बेसिकली आपको एग्जाम में जैसे आएगी तो आप सेम इट इज आप लिख सकते हैं, आपको पूरा में पूरा मार्क्स मिल जाएगा, ठीक है। और उम्मीद करते हैं आपको ये क्लास पसंद आया होगा। कैसा आपको क्लास लगा आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर से बताइएगा। और साथ ही साथ इंग्लिश का ऑलरेडी जो है ना और सारे चैप्टर्स का वीडियो बन चुका है, तो आप मैक्सिमम आप उन सारे क्लास को अच्छे से देख लेंगे। और अपना प्यारा सा ऐप है एक छोटा सा Education BABA, आप उसको भी इंस्टॉल करके देखेंगे कैसा है, बहुत अच्छे से उसमें भी पढ़ाई होगा आपको, ठीक है। तो जाइए ऐप इंस्टॉल करिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपसे हमारी मुलाकात डेली होती रहे, अ, होते रहे और साथ ही साथ आप बहुत कुछ हमसे सीखते रहे, ठीक है। तो जाइए अच्छे से पढ़ाई करिए। आज के इस क्लास में बस इतना ही। टाटा, बाय बाय।